आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास इस टाइप की सिंपल वाली झालर लाइट है, अब इस लाइट को मैं सिंपल वाली झालर लाइट क्यों बोल रहा हूँ पहले वो समझ लो। तो यहाँ पे देखिए इस झालर लाइट को जब हम जलाते हैं, ये देखिए मैं एक बार आपको जला के दिखाता हूँ ताकि सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इस लाइट को जब मैं जला रहा हूँ तो ये लाइट हमारी कंटिन्यू जल रही है, इसके अंदर कोई भी ब्लिंकिंग नहीं हो रही है। तो इसीलिए इस लाइट को सिंपल वाली झालर लाइट बोला जाता है। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास भी इस टाइप की सिंपल वाली झालर लाइट है तो इस लाइट को कैसे आप chasercircuit बना के ब्लिंकिंग करवा सकते हो। और आज जो मैं chasercircuit आपको बताने वाला हूं फ्रेंड, वो आपका मुश्किल से 15 से 20 रुपए के अंदर बन के तैयार हो जाएगा। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना कैसे इस chasercircuit को बनाना है। तो chasercircuit को बनाने के लिए फ्रेंड सबसे पहले आपको एक इस टाइप का ट्रांजिस्टर लेना है और इस ट्रांजिस्टर का जो नंबर है वो है बी टी एक सौ छत्तीस। और ये ट्रांजिस्टर आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे 10 से 12 रुपए के अंदर बड़े आराम से मिल जाएगा। और ये ट्रांजिस्टर फ्रेंड मैंने किसी पुराने सर्किट से निकाला है, तो इसकी जो एक लेग है वो थोड़ी सी यहाँ से कट गई है। फिलहाल हमारा काम चल जाएगा। आपको अगर ये ना मिले किसी पुराने सर्किट में तो आप इसे इलेक्ट्रॉनिक शॉप से खरीद सकते हो। तो हमें क्या करना है फ्रेंड, सबसे पहले देखिए यहाँ पे स्टैंड के ऊपर मैं इस ट्रांजिस्टर को रख देता हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इस ट्रांजिस्टर के साथ में देखिए सबसे पहले एक आर जी बी एल ई डी लगानी है। ये देखिए मेरे पास एक आर जी बी एल ई डी है और इस एलईडी के अंदर तो आपको पता ही होगा कि जब हम मार्केट से नई आरजीबी एलईडी लेते हैं तो उसके अंदर एक लेग तो बड़ी मिलती है, एक लेग छोटी मिलती है। तो छोटी वाली जो लेग होती है वो हमेशा माइनस की होती है और बड़ी वाली लेग हमेशा प्लस की होती है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे ये जो हमारे पास ट्रांजिस्टर है इसकी जो 3 नंबर पिन है इसकी लेग के साथ में हमें इस एलईडी की जो हमारी माइनस वाली लेग है इसको लगा देना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम लेग को मोड़ लेंगे और इस तरीके से लेग को हमें थोड़ा सा छोटा कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से लेग को हम छोटा करके यहाँ पे लगाएंगे। तो इसके लिए हम इसकी भी लेग को थोड़ा सा ऐसे मोड़ लेते हैं ताकि सही तरीके से यहाँ पे हमारा काम बन जाए। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे फ्रेंड, यहाँ पे इसकी 3 नंबर पिन पे एलईडी की माइनस वाली लेग को सोल्डिंग करेंगे। तो चलिए सोल्डिंग कर देते हैं। यहाँ पे मैंने 3 नंबर पिन के साथ में आरजीबी एलईडी की माइनस वाली लेग को जोड़ दिया है। उसके बाद लेना है हमें एक डायोड और ये जो डायोड है फ्रेंड इसका नंबर है आई एन चार हज़ार सात, जो कि किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे आपको 1 रुपये के अंदर बड़े आराम से मिल जाएगा। अब इस डायोड के अंदर होता है क्या पहले वो समझ लो, क्योंकि अगर आपने इसे उल्टा जोड़ दिया तो फिर हमारा ये सर्किट खराब हो जाएगा। तो इस डायोड के अंदर देखिए फ्रेंड, एक साइड तो आपको सिल्वर पट्टी दिखाई दे रही होगी, एक साइड हमारा ब्लैक साइड दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पे ये जो ब्लैक वाला साइड होता है ये हमारा होता है एनोड और जो ये सिल्वर वाली साइड होता है ये होता है हमारा कैथोड। तो हमें क्या करना है, इसको देखिए यहाँ पे जोड़ना है एक नंबर पिन पे। ये देखिए इस तरीके से हम जोड़ेंगे तो ये जो डायोड का हमारा एनोड वाला साइड है ये हमारा एक नंबर पिन की तरफ में रहेगा। तो इस तरीके से हमें इसे जोड़ना है। तो इसकी लेग को देखिए मैं थोड़ा सा इस तरीके से मोड़ लेता हूँ ताकि यहाँ पे हमें कनेक्शन करने में दिक्कत ना हो। तो इस तरीके से देखिए मैंने जोड़ लिया है। थोड़ा सा हम यहाँ पे पेस्ट लेंगे और यहाँ पे हम इसके साथ में सोल्डिंग करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने एक नंबर पिन के साथ में यहाँ पे डायोड को कुछ इस तरीके से जोड़ दिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड हमें क्या करना है, उसके बाद हमें लेना है एक कैपेसिटर। और ये जो कैपेसिटर है यहाँ पे आप देख सकते हो ये कैपेसिटर हमारा 25 वोल्ट 1000 यूएफ का कैपेसिटर है। और इसके अंदर भी आपको प्लस माइनस ध्यान रखना है। देखिए इसके अंदर भी हमारी एक बड़ी लेग है, एक छोटी लेग है। छोटी हमारी माइनस की है, बड़ी हमारी प्लस की है। और मान लीजिए आपने कोई पुराना कैपेसिटर लिया, उसकी लेग दोनों बराबर हैं, तो यहाँ पे देखिए आपको एक ऐसे माइनस की पट्टी दिखाई देगी व्हाइट कलर की। तो इससे आप समझ सकते हो कि ये वाली लेग हमारी माइनस की है और ये प्लस की है। तो इस तरीके से आपको प्लस माइनस देख लेना है। अब हमें क्या करना है, ये जो कैपेसिटर है, कैपेसिटर की जो हमारी प्लस वाली लेग है इसको हमें यहाँ पे ये जो एलईडी है इसकी प्लस के साथ में जोड़ना है। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने कैपेसिटर की प्लस वाली लेग को एलईडी की प्लस वाली लेग के साथ में जोड़ दिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड हमें क्या करना है, चिमटी की मदद से ये जो माइनस वाली लेग है ना इसको थोड़ा सा अंदर की तरफ मोड़ना है। ये देखिए इस तरीके से हम इसको अंदर की तरफ ऐसे मोड़ देंगे और यहाँ पे हम एक छोटी सी वायर का टुकड़ा लेंगे। ये देखिए मेरे पास बिल्कुल छोटी सी वायर का टुकड़ा है, इसको देखिए यहाँ पे हम जोड़ेंगे। ये जो हमारे कैपेसिटर की माइनस वाली लेग है इसके साथ में, ये देखिए मैंने यहाँ पे जोड़ दिया। और ये जो इसका दूसरा साइड है इसको हम यहाँ पे इसकी वायर को मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने वायर को छोटा कर लिया है और इस वायर को देखिए डायोड के इस वाले पॉइंट पे हमें जोड़ना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से फ्रेंड आपको वायर को जोड़ना है। फिर से आप देख लो कैपेसिटर की जो प्लस वाली लेग है उसको मैंने एलईडी के प्लस वाली लेग के साथ में जोड़ा है और जो माइनस वाली लेग है यहाँ से इसको मैंने डायोड के इस वाले पॉइंट पे जोड़ा है, या फिर डायरेक्ट आप एक नंबर पिन पे भी जोड़ सकते हो। तो इस तरीके से हो गया। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड यहाँ पे हम एक रेजिस्टेंस ले रहे हैं और ये जो रेजिस्टेंस है क्वार्टर वाट का है, हंड्रेड के का। तो ये रेजिस्टेंस भी आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे बड़े आराम से मिल जाएगा। बाकी मैं जो रेजिस्टेंस यूज कर रहा हूँ फ्रेंड इसको मैंने पुराने सर्किट से निकाला है। तो यहाँ पे देखिए इसको कैसे लगाना है, तो इसके अंदर कोई भी हमारा प्लस माइनस नहीं होता, तो आप इसे उल्टा सीधा कैसे भी लगा सकते हो। तो इसको हम यहाँ पे लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने रेजिस्टेंस को भी जोड़ दिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड हमें क्या करना है, इस टाइप की देखिए मैंने एक वायर लिया और इसके अंदर मैंने पहले से ही प्लग लगा लिया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए ये जो दो वायर हैं इनमें से कोई भी एक वायर को लेके हम यहाँ पे पहले तो इस वाले पॉइंट पे जोड़ेंगे रेजिस्टेंस के। ये देखिए ये जो रेजिस्टेंस का पॉइंट है यहाँ पे हम एक वायर को जोड़ेंगे, ये मैंने जोड़ दिया।
और उसके बाद देखिए फ्रेंड ये जो दूसरी वायर है इसको हम जोड़ेंगे डायोड के इस वाले पॉइंट पे। ये देखिए यहाँ पे मैंने डायोड के इस वाले पॉइंट पे जोड़ दिया। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड यहाँ पे हम अपनी लाइट लेंगे। ये जो हमारे पास लाइट है तो इस लाइट की देखिए एक वायर को हम यहाँ पे जोड़ेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने इस वायर को भी जोड़ दिया है। और उसके बाद ये जो लाइट की दूसरी वायर है इसको देखिए हम यहाँ पे दो नंबर पिन पे जोड़ेंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से मैंने जोड़ दिया है। तो यहाँ पे क्या है फ्रेंड की जो हमारे कनेक्शन है वो कंप्लीट हो गए हैं, लेकिन अभी भी इसके अंदर एक काम करना बाकी है, नहीं तो ये सर्किट हमारा काम नहीं करेगा। देखिए फ्रेंड हमें क्या करना है, एक इस टाइप की हीटसिंक पेस्ट लेनी है और इसी के साथ में देखिए ये जो हमारे पास एलईडी बल्ब का एमसीपीसीबी पैनल होता है, तो कोई भी आपको ख़राब एमसीपीसीबी पैनल ले लेना है और इसी के साथ में देखिए हम एक छोटे से नट बोल्ट का यहाँ पे यूज करेंगे। ये काम आपको ज़रूर कर लेना है, नहीं तो ये सर्किट हमारा उसी टाइम ख़राब हो जाएगा। तो हमें क्या करना है फ्रेंड, सबसे पहले देखिए यहाँ पे इस पेस्ट को लेना है। इन बाकी चीज़ों को मैं एक बार साइड में कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम पेस्ट लेंगे और बिल्कुल हल्की सी पेस्ट लेनी, ज़्यादा भी आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से हमें पेस्ट को लेना है और यहाँ पे इसके पीछे लगा देना है, क्योंकि देखिए फ्रेंड जब आप इसे यूज़ करोगे ना तो ये बहुत ज़्यादा हीट होता है। तो यहाँ पे आपको ये हीटसिंक लगानी ज़रूरी है। तो हीटसिंक हमारी एल्युमिनियम सीट की होती है, तो इसीलिए यहाँ पे ये जो इस टाइप की एमसीबी पैनल होती है ये भी हमारी एल्युमिनियम की सीट की बनी होती है, तो हम इसका यूज़ कर रहे हैं। तो इस तरीके से देखिए हम इसको लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पे जो इसका नट बोल्ट है इसको हम यहाँ पे लगा देते हैं। ये मैंने लगा दिया और पीछे से यहाँ पे इसके नट को लगा के टाइट कर देते हैं। ये काम आपको ज़रूर कर लेना है। अगर आप ये काम नहीं करोगे तो फिर ये जो सर्किट है ये कुछ देर काम करेगा, उसके बाद फिर ख़राब हो जाएगा और फिर आप मुझे comment करके बोलोगे कि सर ये सर्किट तो जल्दी ख़राब हो गया। तो यहाँ पे देखिए मैंने बिल्कुल बढ़िया तरीके से इस पैनल को इसके साथ में कनेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पे चलिए अब इस लाइट को हम टेस्ट करते हैं कि ये हमारी ब्लिंकिंग करेगी कि नहीं करेगी। आपके सामने सारा कुछ मैं लाइव करके दिखाऊंगा। तो पहले आपने देखा था फ्रेंड कि ये लाइट सिर्फ हमारी कंटिन्यू जल रही थी, इसके अंदर कोई भी ब्लिंकिंग नहीं हो रही थी। अब यहाँ पे देखिए इस लाइट को मैं आपको जला के दिखा रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड जैसे मैंने प्लग को लगाया तो आप देख सकते हो कि अब ये लाइट यहाँ पे ब्लिंकिंग कर रही है। किस हिसाब से ब्लिंकिंग करेगी, जिस हिसाब से हमारी आरजीबी एलईडी ब्लिंकिंग करेगी वैसे ये हमारी लाइट भी ब्लिंकिंग कर रही है। ये देखिए मैं लाइट को बंद करके आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे जैसे ये आरजीबी एलईडी हमारी ब्लिंकिंग कर रही है वैसे वैसे ये लाइट भी हमारी ब्लिंकिंग कर रही है। तो इस तरीके से फ्रेंड आप भी अपने घर पे इस सिंपल से जेसर सर्किट को बना के आप भी अपनी किसी भी सिंपल झालर लाइट को ब्लिंकिंग करवा सकते हो। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।